ਫੁੱਲਾਂ ਨੂੰ ਕੌਣ ਦੱਸੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਾਨ ਚ ਮਿਲੇ ਨੇ। ਆ ਜਿਹੜੀ ਟਿੱਬਿਆਂ ਚ ਟਹਿਕੇ ਉਸ ਥੋਰ ਦੇ ਨੇ ਅੱਖਰ, ਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖੇਲਣੇ ਨੂੰ ਮਿਲ ਗਏ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਦੇ ਨੇ ਅੱਖਰ। ਜੀ ਮੈਂ ਗੁਰਮੁਖੀ ਦਾ ਬੇਟਾ, ਮੈਨੂੰ ਤੋਰਦੇ ਨੇ ਅੱਖਰ।
घायल परिंदा है तू, दिखला दे जिंदा है तू, बाकी है तुझ में हौसला। तेरे जुनू के आगे अंबर पनाहे मांगे, कर जाके तू जो फैसला।
रूठी तकदीरें तो क्या, टूटी शमशीरें तो क्या, टूटी शमशीरों से ही हो। कर हर मैदान फतेह, कर हर मैदान फतेह, कर हर मैदान फतेह, रे बंदिया हर मैदान फतेह।
शमशीरों से ही हो।
कर हर मैदान फतेह, कर हर मैदान फतेह, कर हर मैदान फतेह, रे बंदिया हर मैदान फतेह।
कर हर मैदान फतेह, कर हर मैदान फतेह, कर हर मैदान फतेह, हर मैदान फतेह, कर हर मैदान फतेह, कर हर मैदान फतेह, कर हर मैदान फतेह, हर मैदान फतेह। तेरी कोशिशें ही कामयाब होंगी, जब तेरी ये जिद आग होगी, फूंक देंगी ना उम्मीदियां, ना उम्मीदियां। तेरे पीछे पीछे रास्ते ये चल के, पाँव के निशानों में ढल के, ढूंढ लेंगे अपना आशियां, अपना आशियां, अपना आशियां। हम हो से आंख मिला के, रख दे जी जान लड़ा के, टूटी शमशीरों से ही हो।
Thank you, thank you, Sumit. Thank you, everybody. I hope you are listening me. Yeah.
Loud and clear.
Loud and clear, okay. So it's my turn now, and I was listening for the last three hours. सबको सुना है मैंने, जितेंद्र प्रसाद को सुना, उससे पहले बहुत ही बढ़िया एक स्पीकर आए थे, क्या नाम था?
संपात।
है?
संपात।
हाँ, और अ, अभी गोरंश था, एंड then एक के बाद एक बहुत ही बढ़िया कमाल के नकवी साहब की बात सुनी एंड अभी बेस्ट ऑफ द बेस्ट जो सुमित बहादुर उनकी बात सुनी है। तो बहुत ही मज़ेदार बिजनेस है, बहुत ही कमाल का बिजनेस है। I am hope I am addressing the B F Is and above only.
Yes.
ये डायमंड्स हैं ये तो सुनते रहते हैं <laughs> और आज की जो शाम है वो तो B F Is and above के नाम है। और मैं उनके लिए जो बोल रहा हूँ कि ऐसा बिजनेस, इस बिजनेस की जो फीचर्स हैं, इस बिजनेस में जो वैल्यूज़ हैं, जो प्रिंसिपल्स हैं, जो कुछ इस बिजनेस में सिखाया जाता है वो दुनिया के किसी बिजनेस किसी जॉब में नहीं है। और पैसा चाहे कोई कुछ भी कहता रहे कि मैं इसलिए बिजनेस में आया, मैं सिक्योरिटी के लिए आया, इसके लिए आया, मेरे को तो ये बात हजम नहीं होती। मेरे को तो लगता है कि सबसे बड़ा रुपया ही है। मेरे को कोई पूछता भी तू इस बिजनेस में किस लिए आया, तो I came for money, money and money only. तो अगर अपने अपने दिल से पूछ कर देखो तो पैसा ही लेकर आता है, पैसे से बड़ा और कुछ है नहीं, सब कुछ आ जाता है अगर पैसा होता है। जिसकी कोठी में दाने उसके कमले भी सियाने। तो हम तो पैसे के लिए आए थे और पैसे के लिए तरसे हुए थे, और जैसे ही ये बिजनेस हाथ में लगा तो हम तो पागलों की तरह इधर ना देखा उधर ना देखा और जूझ पड़े इस बिजनेस में। इवन मैं अभी याद कर रहा था कि एमरल्ड होने तक, मैं एमरल्ड भी हो गया था, अभी नया नया एमरल्ड भी हुआ था, और मेरी किसी भी एमवे एम्प्लॉय से, किसी बिजनेस डेवलपमेंट से कभी बात नहीं हुई थी। मैं पहचानता ही नहीं था किसी को, और वो मेरे को पहचानते तो होंगे क्योंकि वो तो देखते रहते हैं कंप्यूटर हरदम, मगर उन्होंने जरूरत नहीं समझी कि मांगट को छेड़ा जाए, क्योंकि I was giving results. कि जब रिजल्ट आ रहे होते हैं तो किसी को क्यों कंफ्यूज करना है भाई, पीछे हट के देखते रहो तमाशा क्या है। तो मैं तो जब एमरल्ड हुआ था तब मेरी बीडीएम से बात हुई, एक होटल में मीटिंग हो रही थी चंडीगढ़, वहां एक स्मार्ट सा लड़का भागा फिर रहा है, कभी इधर कभी एमवे का एम्प्लॉय था। तो मैंने एक हमारा डिस्ट्रीब्यूटर से पूछा, मैं ये कौन है यार? कहते आप इसको नहीं जानते? मैं क्या नहीं, कहते ये तो हमारा बीडीएम है संदीप चोपड़ा मैं, और ये है। मैं क्या, तो वो तो मतलब इतने इनोसेंटली हमने बिजनेस बिल्ड किया। और एमवे ने भी शायद जरूरत ही नहीं समझी। एक टेप हम सुना करते थे, जे वैन एंडल की टेप आई थी, जो चार टेपें पहले आई थी ना, ट्राई और क्राई, फोर विंड्स एंड उनमें एक थी। तो उसमें एक जोक था, मेरे को बड़ा प्यारा लगा वो जोक, बड़ा अच्छा लगता था कि वो जे वैन एंडल बता रहा था किसी का बच्चा था और वो, वो बोलता नहीं था, उसको बोलना नहीं आता था। उन्होंने डॉक्टरों से चेक करा लिया, उसके कान चेक कराए, उसकी जबान चेक कराई, उसके वोकल मसल चेक कराए, सब कुछ दिखा लिया। डॉक्टर कहते सब कुछ ठीक है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई साइकोलॉजी, कोई साइकेट्री, कोई प्रॉब्लम नहीं है, मगर पता नहीं बोलता क्यों नहीं है। काफी साल को हो गया, आठ नौ साल का हो गया वो। और एक दिन उसकी मॉम ने उसके दूध में वो कोको पाउडर जो होता है, चॉकलेट पाउडर जैसे हमारा, वो डाल के दिया उसको। और वो पीने के बाद वो कहता, mom cocoa is not good.
Cocoa was ना नो गुड। तो वो तो उछल पड़ी उसकी माँ, अरे ये तो बोलने लग गया यार। वो तो हस्बैंड को बुलाया, दुनिया पड़ोसी इकट्ठे हो गए, अरे बच्चा बोलने लग गया, देखो नौ साल के बाद अचानक वो अच्छा भला बोलने लग गया। तो उसके पूछे बेटा इतने साल हो गए आप पहले क्यों नहीं बोले? वो कहते कभी जरूरत ही नहीं पड़ी बोलने की। तो तो ये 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 ऐसा ही लगभग हमारा हाल था। एमबी वाले ने सोचा होगा कि कभी जरूरत ही नहीं है बोलने की, करी जान तो मार्केट को काम जो करता है, ठीक है। तो दो बातें हैं। अभी Mentorship की बहुत बात हो रही थी, Mentorship के उसके तो मुकाबले की बात है कोई नहीं कि विदाउट Mentorship तो ये तो बाणी में बार बार आता है कि मत कोई भरम भूले संसार, गुरु बिन कोई ना उतरे इस पार। गुरु के बिना कोई पार नहीं हो सकता है, चाहे वो स्पिरिचुअल वर्ल्ड है, चाहे वो फिजिकल वर्ल्ड है, चाहे वो कोई भी दुनिया का फ़ील्ड है, गुरु के बिना पत नहीं और गुरु बिना गत नहीं और शाह बिना पत नहीं। कहते हैं कि मेंटर के बिना कुछ पॉसिबल नहीं है। तो एमवे बिजनेस में तो ये सिस्टम एक ऐसा बन गया कि जैसे just imagine for a one second कि अगर सुमीत बहादुर के दिमाग का एक क्लोन बन जाए, बिल्कुल सेम, एक डुप्लीकेट कॉपी बन जाए, सेम माइंड सेम ब्रेन, वो रो आपके नीचे किसी के ट्रांसप्लांट कर दिया जाए या मेरे कर दिया जाए, तो मैं क्या बन गया? सुमीत बहादुर। मेरी सोच कैसे होगी? वैसी मैं सोचूँगा कैसे, मेरा एटीट्यूड कैसा है, मेरी इमोशंस कैसी हैं, मेरा सब कुछ, क्योंकि कंट्रोलर तो यही है ना हमारे बॉडी की ऑल फिजियोलॉजी एंड इमोशनैलिटी। तो एक एक चीज को कौन कहाँ कंट्रोल है, तो ब्रेन ही कर रहा है ना। तो अब ब्रेन हमने ट्रांसप्लांट कर दिया, तो अब तो वो ब्रेन चलेगा जो जो डाल दिया उसके अंदर, सुपर इम्पोज कर दिया। यही Mentorship की बात है कि जब तक आप हूबहू बाणी में आता है, आज सब चलेगा कि तो ही मोही मोही तो ही अंतर कैसा। कबीर जी कह रहे हैं भगवान को कि तेरे में और मेरे में, मेरे में और तेरे में फर्क क्या है? कनक कटक जल तरंग जैसा, जितना सोना और सोने के कड़ों में फर्क है, जितना जल में समुंदर में और समुंदर की लहर में फर्क है, उतना ही फर्क है बस। तो ही मोही मोही तो ही अंतर कैसा, ऐसा अंतर होना नहीं होना चाहिए आपके अंदर। जैसी अपलाइन है आप वैसा कैसे बनोगे, आप आपका गोल क्या है? How to become like your mentor. जितना सोना और सोने के कड़ों में फर्क है, इतना ही फर्क सुमीत बहादुर और केकेसे के अंदर होना चाहिए। They are same, just थोड़ी फॉर्म डिफरेंट है। That's Mentorship. और हर दम उस Mentorship के साये में रह के काम करें। जब हो ही वो गए तो वो एक और बात है कि वो आती है वो के कंचन से पाइए नहीं तोल, सोने से मोल नहीं मिलता। जो गुरु है ना, वो सोने से नहीं मिलता कि सोना दे दो, चांदी दे दो, गुरु मिल जाएगा। कंचन से पाइए नहीं तोल, मन दे राम लिया है मोल। ये दिमाग, ये मन उसको देना पड़ता है और गुरु को हम मोल खरीद लेते हैं। यही है Mentorship. मन देना पड़ता है। ये मन जो है ना, ये नारियल फोड़ते हैं ना मंदिर में, नारियल थोड़ा फोड़ते हैं, इस दिमाग को फोड़ते हैं वहां पे। वो दिमाग का ही तो प्रतीक है। वैसे वैसे ही उसके वाल हैं, वैसे उसके अंदर दिमाग गिरी है, वैसे दो आंखें भी होती हैं। तो जब गुरु के चरणों में मंदिर में फोड़ते हैं जाके नारियल, तो ये जो बुद्धि है ना, इसको फोड़ देते हैं गुरु के चरणों में। तो गुरु वहां पहुंचा देता है जहां वो खुद पहुंचा होता है। This is Mentorship, this is counselling. आप, आ, आप कितने सबमिशन में हो, ये सब बातें मिलती हैं आपस में। ये Mentorship, काउंसलिंग, सबमिशन, टीचेबल, ये सब एक ही चीज के डिफरेंट रूप है। आपकी सबमिशन कितनी है, आपने अपना आपा कितना गंवा चुके हो आप अपलाइन के सामने। जब आप मिटा दोगे अपनी हस्ती को अपलाइन के सामने, तो आप वो बन जाओगे जो आपका गुरु है, जो आपका मेंटर है। तो ये बहुत जरूरी है, बहुत जरूरी है। विदाउट आप बिना काउंसलिंग के, बिना मेंटर के, जो बिजनेस में हम क्या है, हम डी ट्रैक हो जाएंगे। रेलगाड़ी का इंजन लाइन के ऊपर है ना, तो he is force in the right direction. तो अगर उस रेल की पटड़ी के ऊपर से उतार दो तो force is still there, but direction उल्ट पुलट हो गई। कभी वो खेतों में उधर जाएगा, कभी उल्टा पड़ा होगा, कहीं खुद भी टूट जाएगा, कहीं क्रैंक टूट गई, कहीं ये हो गया, कहीं वो हो गया। तो इसलिए मेंटर हम इधर उधर भागते हैं, स्ट्रेट लाइन की जगह हम डी, डी ट्रैक हो जाते हैं, इधर उधर चले जाते हैं। अप लाइन फिर पकड़ के फिर आगे लाइन के ऊपर रख देते हैं, नहीं भाई इधर चलना है अपना, हमारा गोल इधर है। तो that's Mentorship. तो Mentorship के बिना ये बिजनेस, एमवे बिजनेस तो बहुत मुश्किल है, ये होता नहीं है। या फिर जैसे मेरा केस था, सुमित बहादुर कभी-कभी मिल जाते थे, तब मैंने आपको पहले भी बताया था, जब मैं सिल्वर लेवल पे था तभी मिल गए थे मेरे को, और तभी इन्होंने बोल दिया था पावर ऑफ स्पोकन वर्ड्स कि आप मेरे को अपनी अपनी अपलाइन समझो। आपको बताया था, मैं दोबारा फिर से, आ, बहुत से लोग नए उनको बता देता हूँ कि, आ, एमवे का, आ, ऑफिस होता था कैलाश कॉलोनी, और बिल्कुल उसके सामने, ऑफिस के सामने ब्रिट का ऑफिस होता है था, ईस्ट ऑफ कैलाश। तो वहाँ हम जाया करते थे टेपें लेना। तो आपको तो पता है मैं तो चंडीगढ़ में तब कुछ भी नहीं था, चंडीगढ़ ढाई सौ किलोमीटर है दिल्ली से। हम तो रोज रोडवेज की बस पे सवार होते थे, कहीं कभी टेपें लेने जाते थे, कभी वहाँ एलओसी लेने जाते थे, तो जब कोई दिल्ली से लेकर आते थे। तो वहाँ मैं गया था कोई टूल वगैरह देखने के लिए, और वहाँ एक स्मार्ट सा यंग मैन, जैसे कोई फिल्म का हीरो होता है एक्टर, ऐसे जीन पहने हुए, वाइट कलर की और थी उनकी, और वाइट शर्ट जैसे वो अक्सर ही पहनते हैं, तो टेबल के ऊपर ऐसे टांगे नीचे लमका के टांग टांग पे टांग चढ़ के बैठे हुए थे। और मैं तो बड़ा शर्माता सा, शाही सा, ऐसे देसी सा बंदा, और मैं उस जो बंदा था जोगी पता नहीं क्या था उसका नाम, उसके पास मैं बात कर रहा था क्या क्या है टूल, क्या लेना चाहिए। तो ये इनको पता चल गया कि सुमित को भी ये बंदा तो नेव लगता है, बिल्कुल ही कोई अनाड़ी सा लगता है। तो ये मेरे से वैसे ही पता करने लगे, सरदार जी कहाँ से आए हो? मैं क्या मैं चंडीगढ़ से आया हूँ। क्या करते हो? मैं क्या मैं टीचर हूँ, टीचर हूँ तब था टीचर अभी। तो अपलाइन कौन है? मैं अपलाइन तो कोई भी नहीं है, मैं I am all alone, तो ये पता ही नहीं अपलाइन कौन है ना। तो ये ये कहते चलो, इन्होंने मेरे को गलवकड़ी डाल ली, ऐसे मेरे मोढे पे हाथ रखा और मेरे को बोलते कि आज के बाद मैं आप, आपके अपलाइन हूँ, मैं करूंगा आपके लिए मीटिंग, मैं करूंगा आपकी हेल्प। मैं यार कमाल का बंदा है, मैं कहा मेरे को तब पता नहीं था कि एमवे बिजनेस में इतनी सुंदरता है। तो मैं मैं देखता रह गया, मैं कहा यार ये कितना स्मार्ट बंदा, हम भी ऐसे होते स्मार्ट कब कहीं, है ना। तो वो वो हमारा पहला इनकाउंटर था। और बाद में जब इनकी स्पीच लेक्चर सुने, इनकी बातें सुनी, तो तब तो हम मंत्र मुग्ध हो जाते थे सुनकर इनकी जो विजडम है और इनका जो इंटेलेक्ट है और इनकी जो ह्यूमिलिटी है इनके अंदर, वो तो बहुत ही कमाल की चीज है। ओके, तो <clears throat> thank God कि we are into right and safe hands. तो मैं बिजनेस के बारे में बात कर रहा था कि बिजनेस में तो बहुत कुछ है। हम तो <clears throat> अपने बारे में क्या बताएं, बार बार वही बात कि गांव से उठकर शहर में आ गए थे, ढाई सौ किलोमीटर दूर था हमारा गांव भी। गांव के स्कूल में मैं टीचर था, और गांव के स्कूल में टीचर कैसे होते हैं आपको पता ही होगा। साइंस टीचर, मैं वहाँ ट्रैक्टर भी चलाता रहता था, जब मर्जी स्कूल जाता था, कभी नहीं जाता था, अपना ही स्कूल था घर का एक तरह का, तो खेती बाड़ी करते थे। तो मैं अचानक मेरे को लगा, मैं कहा यार ना यहाँ कोई स्कोप नहीं है गाँव में। दिमाग में सपने बड़े थे, वो सपनों की तितलियों को पकड़ते पकड़ते ना हम ट्रक में सामान लदा, बच्चों को साथ लिया और चंडीगढ़ आ गए। चंडीगढ़ कुछ नहीं था हमारा, ना को हमारा मकान, ना कोई प्लॉट, ना ना मेरी ट्रांसफर, कोई जानता नहीं था, पता नहीं एक स्टूपिड डिसीजन लिया।
एक बड़ा रिस्की सा। और वहाँ से उठे और चंडीगढ़ आ गए। क्यों आए? कि ऐसे शहर में चलते हैं जहाँ कैश फ्लो है। गाँव में तो पूरे गाँव में पैसे इकट्ठे कर लो तो दस हजार रुपया नहीं निकलेगा पूरे गाँव में से, तो जहाँ क्या कर लोगे AJITPAL MANGAT? शहर में चलते हैं जहाँ पैसा है, पैसे के बीच जाके अपना योगदान पाते हैं, वहाँ अपना हिस्सा बनाएँगे हम भी। तो शहर में आ गए, तो यहाँ एमवे बिजनेस मिला। बहुत पापड़ वेले, बहुत कुछ किया हमने। चंडीगढ़ में बैठा नहीं। लोग क्या करते हैं कि एक बार सरकारी नौकरी मिल जाए, कहते हैं हम तो सरकार के जमाई हो गए, उसके बाद कुछ नहीं करते हो, रिटायर होके चले जाते हैं उसी जॉब में से, कुछ नहीं करते। मैंने आते ही बच्चों को पढ़ाना शुरू कर दिया, एक ट्यूशन सेंटर स्टार्ट कर दिया। उसके बाद मैंने केबल टीवी शुरू कर दिया, अपना केबल टीवी लगा दिया लोगों के घर में, हम पिक्चरें दिखाते थे केबल पे। कई काम किए। फिर मैं ठेकेदारी करने लगा, मैं स्टॉक मार्केट में प्लेयर कोशिश की, वहाँ भी अच्छा खाटा घाटा खाया। और फिर जब बिल्कुल जमीन पे लेट गए तब एमवे आया। और जब एमवे आया तो एमवे देखा तो मेरे को लगा कि ये तो कोई कई जन्मों की कोई चीज जो खोई थी ना, वो मिल गई हमें वापस। ऐसे ही लगा बिल्कुल कि कई जन्मों जुगातरों की जो चीज कोई खोई पड़ी थी ना, वो मिल गई है। और ऐसे पागल हो गए कि पता ही नहीं दो चार साल कहाँ थे, किधर को इधर को भागे, चल दिल्ली, इधर को चल करनाल, चल कुरुक्षेत्र, चल जलंधर, चल पठानकोट, इतना काम करते थे। और देखते देखते दो साल के बाद I left my job, I left my house, big सरकारी house, and into migrated to bungalow. अब क्या है इस बिजनेस के कारण, now we are very happy and एक तरह से हम्म, अभी के, के बोल रहा था मांगट साहब ये आप सो मत जाना तब तक। मैं क्या, ये सही बात है, मैं एक्चुअली आजकल पता नहीं क्या हुआ, नौ बजे मैं सो जाता हूँ। अभी बैठे बैठे काफी एक परागा नींद का आ रहे थे झोंके, और मैं क्या नहीं यार, जब लोगों के सामने जाएँगे तो ठीक हो जाएगा सब। तो ये लाइफ इस तरह की होगी, घर भी बन गए, दुनिया भी देख ली, पैसे का एक स्ट्रीम बन गई ऐसी कि कभी अब कोई खतरा ही नहीं है। और health is also fine, every good. एक छोटा सा एपिसोड आया था, I recovered it fully, I am perfect now. और किसी चीज की कोई कमी नहीं है, गाड़ियाँ ले ली, क्या चाहिए बंदे को। और अगर अब, अब मैं सुन रहा था तो यहाँ वो, अ, स्थापक बोल रहे थे डायमंड, और वो ड्रीम की बात कर रहे थे, तो मैं वाइफ के साथ सलाह कर रहा था, मैं ड्रीम होता क्या है यार, मैं क्या ये बड़ी एक गुंजल सी, बड़ी ब्रीक सी बात है ड्रीम। हम आई वी आर इंट्रोस्पेक्टिंग कि ड्रीम एक्चुअली में है क्या यार। मैं वाइफ को बोल रहा था, मैं क्या तू बता क्या है ड्रीम।
इतने साल हो गए, बीस साल ड्रीम की बातें, ड्रीम के इतनी किताबें पढ़ ली, ड्रीम है क्या बेसिकली? मैंने कहा तेरे को मान लो सौ करोड़ है तेरे पास, RANDHIR को मैंने बोला कि तेरे पास सौ करोड़ है तेरे अकाउंट में, अकाउंट का कार्ड भी तेरे पास है, पासवर्ड मेरे पास नहीं है। मैं कहा मेरे पास अपना पाँच सौ करोड़ है, don't worry, मैं नहीं छीनता। तो what you will do, how will feeling जब तू सड़क पे चलेगी, जब रिश्तेदारों को मिलने जाएगी, जब how will you feel? ये नहीं कारें होगी, कारों को छोड़ो, how will you feel from inside? वो, वो मेरे के हजारों लाखों डेफिनेशन है ड्रीम की। ये मैं बोल रहा फाइनल नहीं है कि काउंसलिंग, मेरे पास भी आते हैं लोग काउंसलिंग करने आते हैं, और वो काउंसलिंग जो रियल काउंसलिंग होती है वो करते नहीं है। वो, वो, वो बातें जो उनको अच्छी लगती हैं वो मान लेते हैं, जो मैं उनको बोलता हूं कि आप ये करो, जिनके साथ वो एग्री नहीं करते उनको नहीं मानते। वो यहाँ हाँ करके चले जाते हैं ऐसे ऐसे ऐसे, वहां जाके सोचते हैं अरे मांगट साहब को पता नहीं है असल में मेरी कहानी क्या है। तो काउंसलिंग में क्या होता है, काउंसलिंग में, रियल काउंसलिंग में जो आपको मेंटर ने बताया कि जो चीज आपको पसंद नहीं आई ना, वही काउंसलिंग है। जिस बात से आपने एग्री नहीं किया वही चीज करने से आपके बिजनेस में फर्क आएगा। जो चीज आप मान गए कि हाँ ये यस, वो तो आपको पहले पता है, वो काउंसलिंग क्या है, वो तो, वो तो आप कर ही रहे हो। जिस बात पे अपलाइन ने को बात बोली, मेंटर ने बोली, आप थोड़ा सा डेविएट कर रहे हो कि नहीं, वो ही काउंसलिंग है असल में, वही काउंसलिंग है। टटोरिया जी ने मार दी ताड़ी, है ना। <laughs> तो, तो ये पंकज जी ने, तो ये, ये कई आते हैं, कई, कई हमें पता चल जाता है। मान लो कोई आया, एमरल्ड आया, काउंसलिंग कर रहे हैं, में, आ, कितनी स्पॉन्सरिंग हो रही है एक महीने में, उसको पता है कि स्टैंडर्ड क्या है कि एक प्लाटिनम ग्रुप में कम से कम आज की डेट में कोरोना कोविड एरिया में, एरा में पच्चीस तीस होने चाहिए कम से कम, डिफर करते हैं हर एक के। तो वो पहले मेरे को बता देगा, चाहे मैं, मैं एल ओ एस खोल के देखता हूँ, मेरे को पता है कि पिछले महीने में इसने तीन लोग स्पॉन्सर किया है, और वो बोलेगा कितने, हाँ मेरे चालीस पचास हो जाते हैं। मैं कहा यार काहे की काउंसलिंग है, मैं अब बोलता तो नहीं है उसको, हट थोड़ी करूंगा। मैं कहा यार तू डॉक्टर के पास जाओ और सिम्टम गलत बता दो जाके, सिम्टम गलत, पीड़ कहीं और होती है, बता दो कहीं और, तो डॉक्टर तो गलत दवाई दे देगा ना, ठीक हो पाओगे कभी? कभी ठीक नहीं होगे। वकील को जाके जो फैक्ट्स हैं वो मत बताओ, कोर्ट में जाके केस हार जाओगे। तो अब काउंसलिंग करने जाते हैं तो फैक्ट्स बताते नहीं, उल्टा पुल्टा जस्ट टू फेस वैल्यू के लिए कि अभी शाबाशी लेने के लिए अपने अपलाइन से ऐसे कोई उल्टा पुल्टा बोल देगा जो उनको लगता है कि इनको अच्छा लगेगा। That's not counselling, ठीक है। तो Mentorship तो एक ओवर the head वो कैमरा है, उसके नीचे काम करना चाहिए, ऊपर वाला सब देखता है। तो वो, वो ऊपर वाला जो है ना वो आपका मेंटर है। तो उसके बिना जो है मैं सबको बोली जा रहा हूँ, पर्टिकुलरली द जूनियर्स जो अभी बोल रहे थे, अ, अ, जेपी के जो नेक्स्ट, अ, आने वाले हैं अगले पाँच से दस सालों में, डायमंड, एमरल्ड, क्राउन, जीडीसी, वो सब आप लोग हो जो B F I and above बैठे हो। हम लोगों ने तो बहुत कुछ कर लिया और कर चुके हैं, अब आपकी टर्न है, ठीक है। लगे तो हम भी पड़े हैं, हम भी दोबारा से बी एफ आई बनने की कोशिश कर रहे हैं कि FOUNDER EDC के बाद एक बार बी एफ आई करें यार फिर से। तो ये, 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 ये सबके लिए सिलेबस सेम ही है। ये बी एफ आई के लिए आपको नहीं करना पड़ता, हमें भी करना पड़ता है। हम भी एक दिन फिर बी बी आई बनेंगे अपनी फाउंड्री। मेरे को एक बार लुधियाना में एफ ई टी में डायमंड पीछे ग्रीन रूम में बैठे थे बहुत सारे लोग डायमंड, मेरे को बोले मांगट जी हमें कुछ बताओ यार। मैं कहा यू आर ऑलरेडी डायमंड, आप, आपसे तो हम सीखते हैं। मैं आप बोलते हो, हम आगे बैठ के ऑडियंस में बैठ जाते हैं आपको सीखने के लिए, आपसे हम कैसे कहेंगे आपको? तो कहते नहीं नहीं फिर भी बताओ सर, ऐसे मत करो, कुछ बताओ। मैं कहा जो आपकी डायमंड शेप है ना, उस, उसको एक डब्बे में बंद कर दो और बाहर एक बार दोबारा सिल्वर बन के दिखाओ, सब काम सेट हो जाएगा। मैं क्या मैं क्या ये आपका बोनस है बिजनेस, जो आपकी छह लेग है ना, जितनी भी है, कमजोर है, मोटी है, छोटी है, वो, वो उसको एक डब्बे में बंद कर लो और दोबारा से सिल्वर जाओ, पहले बी एफ आई जाओ, फिर बी बी आई जाओ, फिर स्टार बनो, फिर सिल्वर बनो, देखना बिजनेस किधर को जाता है आपका। वो जो डायमंड शेप है ना आपकी, वो भी डबल ट्रिपल हो जाएगी। जो चाबी है ना इस बिजनेस में, अभी बोल रहे थे सुमित, तो डेप्थ खजाना है, it's a treasure house. Depth bonus बता रहे थे, बात कर रहे थे, तो डेप्थ तो खजाना है, मगर चाबी किसके हाथ में है? आपके हाथ में क्या अपलाइन के हाथ में? उस खजाने की चाबी जो है ना वो विड्थ है। Width is the key. Width से पैसा निकलेगा खजाने, नहीं तो खजाने के ऊपर बैठे रहो कुर्सी डालकर, लूट के गौर ले जाएगा खजाना, आप बैठे रहना। तो ये विड्थ जो है, विड्थ बी एफ आई का मतलब width. If you are B F I, आपकी फाउंडेशन होगी एमरल्ड के लिए। If you are B B I and so on, आगे से आगे ruby and diamond, two vision of success. तो ये, ये उसका बेसिक्स है।
तो बहुत ही कमाल का बिजनेस है। मैं चाहता हूँ कि रणधीर अभी हाय हेलो बोलनी है आपको, बैठी है काफी देर से वेट कर रही है। तो I will call Randhir, बहुत सी लेडीज वेट कर रही हैं आपको कि अभी मैडम आएगी एंड से हेलो, और प्लीज वेलकम रणधीर। हम्म
हेलो जी, बहुत अच्छा लग रहा है आप लोगों को मिलके सुन के, और मौका मिला है सभी लोगों को देखने का, मिलने का, ऐसे ही ऑनलाइन।
मैं इधर से देखता हूँ।
अब तो बिजनेस बहुत ही आसान हो चुका है। अगर पहले जैसा बिजनेस होता तो हम जहाँ अपने अपने घर में आराम से बैठ के नहीं देख रहे होते, कहीं गाड़ी में ट्रेवल कर रहे होते। कई बार जब हम बिजनेस बिल्ड करते थे पहले तो प्रेफर करते थे कि रात को ही ट्रेवल करें, पूरा दिन काम करते थे और जब रात के नौ दस ग्यारह बजते थे तो हम हम बोलते थे कि हम जा रहे हैं। वो बोलते थे कहाँ जा रहे हो? हम चंडीगढ़ जा रहे हैं। सोचते ये थे कि रात ट्रैवल कर रहेंगे और नेक्स्ट डे फिर काम करेंगे, नेक्स्ट डे खराब नहीं होगा ट्रैवलिंग में। और अपने अपने घर में आराम से बैठ के देख रहे हैं। और पहले का क्या था कि हमें लगता, खुशी इतनी मिलती थी काम करके कि लगता ही नहीं था कि कोई काम कर रहे हैं। मजा आता था काम करने में। जो चीज करने से मजा आता है, आपको मन से अच्छा लगता है, उसकी कोई थकावट नहीं होती। तो हम, हमें भी ऐसा ही होता था, लगता ही नहीं था कि कोई काम कर रहे हैं, ऐसे लगता था कि जैसे इंजॉय ही कर रहे हैं। हर स्टेप को हमने इंजॉय किया है। कभी हम चैलेंज तो आते ही थे, छोटे मोटे चैलेंज तो वैसे भी आएँगे, लाइफ में भी आते हैं, किसी ट्रेडिशनल बिजनेस में भी आते हैं, जॉब में भी आते हैं, लाइफ ऐसे ही चलती है। तो ये बिजनेस के भी जो छोटे मोटे चैलेंज हो गए, पता नहीं क्या थे, अब तो याद भी नहीं है, हमने कभी फोकस नहीं किया था उन पे। तो सक्सेस पे फोकस था, ड्रीम था कि एक दिन बहुत बड़ा बिजनेस होगा, तो वो ड्रीम पूरा हो गया, क्योंकि हम जो एक्सपेक्ट करते हैं वो हो जाता है। अगर हम ऐसे ही रोते रहेंगे, होता नहीं है, कुछ हो नहीं रहा है, कुछ हो नहीं रहा है, तो वही तथास्तु हो जाता है। भगवान वही तथास्तु कर देता है कि इसको यही चाहिए। तो हम तो हमेशा ऐसे ही रहते थे कि बहुत बड़ा बिजनेस होगा, हम एक दिन सफल हो जाए। कभी ये दिमाग में ही नहीं आता था कि ये बिजनेस नहीं चलेगा। तब का सिनेरियो था कि लोग कुछ कहते कि ये कंपनी चलेगी नहीं चलेगी, पता नहीं क्या क्या लोग कहते थे। हमें कुछ नहीं दिखता था कि चलेगा नहीं चलेगा, हमें यही दिखता था कि चलेगा।
और फ़र्स्ट डे से ही हमने ये सोच लिया था कि ये हमारा बिज़नेस है। पता नहीं क्यों, कभी दिमाग में नहीं आया था कि अपलाइन हमारी हेल्प करेगी, आएगी, जाएगी, मालूम ही नहीं था कि अपलाइन भी कोई चीज़ होती है। इतने इनोसेंट थे हम, जब हमने फ़र्स्ट एएलएस भी क्वालिफाई कर लिया था तो हम नहीं हम क्वालिफाइड हैं उसके तो कि ये ट्रिप है, आप क्वालिफाई कर चुके हो। क्योंकि तब हमें लगता था कि जब हम क्यू ट्वेल्व करेंगे तब ट्रिप मिलता था, मिलता है। तो हम, हमें हमें, हमारे क्यू टेन हुए थे और वॉल्यूम बहुत ज़्यादा थी, तो हमें वॉल्यूम से वो ट्रिप मिला था। तो अच्छा लगा। फ़र्स्ट टाइम हमने तब ट्रैवल किया था प्लेन में, फ़र्स्ट टाइम फाइव स्टार में रहे थे, बहुत अच्छा लगा। तो ऐसा ही है कि और सब बढ़िया है, हेल्थ वाइज बढ़िया है, क्योंकि न्यूट्रीलाइट इतना खाते हैं, इतने अच्छे प्रोडक्ट्स यूज़ करते हैं, इतने अगर एमवे में नहीं होते तो इतने कंट्रीज़ कैसे घूमते। अब तो कई बार रिफ्यूज भी कर देते हैं कि नहीं हम नहीं जाएँगे। अभी एक ट्रिप आ रहा है तो हमने रिफ्यूज कर दिया कि हम नहीं जाएँगे। अब तो चलो कोरोना है, इससे भी तो कुछ है, पर कभी कोरोना नहीं भी था तो तब हम तब भी कई बार रिफ्यूज करते थे। ऐसा लगता था कि इतनी ट्रिप, इतने ट्रिप बार बार कहाँ कौन जाए जहाँ, है ना। और बहुत अच्छा लगता है, जस्ट लाइक फैमिली हमने काम किया है। कहते हैं कि जब हम लोगों की केयर करते हैं तो लोगों को मालूम होता है कि ये सिंसियरली हमारे लिए कुछ एफर्ट्स कर रहे हैं। जब हम लोगों की केयर करते हैं तो लोग धीरे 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 हमें पसंद करना स्टार्ट कर देते हैं। जब लोग हमें लाइक करना स्टार्ट कर देते हैं तो हमारी बोली हुई चीजों को भी लाइक करते हैं। तो जस्ट लाइक फैमिली, जैसे अभी गुरंश बोल रहा था कि इसमें फन भी होना चाहिए, ऐसे ही फैमिली में हर टाइम डिक्टेटरशिप थोड़ा होती है। कभी हासा मज़ाक होता है, कभी ट्रैवलिंग होती है, कभी फन करते हैं, कभी काम की बातें करते हैं। ऐसे ही एमवे में है। हमें तो बहुत खुशी मिलती है जब हमारे ग्रुप के या हमारी अपलाइन के या हमारी डाउनलाइन के लोग हमें मिलते हैं, तो हमें तो ऐसा लगता है कि जैसे हमारे अपने ही सभी हैं। और सबसे बड़ी बात कि हम यंग लोगों के बीच रहते हैं, कभी अंदाज़ा ही नहीं हुआ कि एज कितनी है। इतना अच्छा लगता है। तो बहुत मजा आता है बिजनेस को करके, बहुत बहुत अच्छा लगता है। आप सब लोगों को मिलके बहुत अच्छा लगा। और हम तो चाहते हैं कि जितने भी आप लोग हो हमारे साथ ट्रैवल करें, तो आप ट्रिप में जाएं तो ज्यादा मजा आएगा। हम रिफ्यूज नहीं करेंगे, तब जरूर आपके साथ जाएंगे। Thank you very much. Go Crown.
अभी जितेंद्र प्रसाद बता रहे थे कि डिफरेंट स्टडीज आपको दिखा रहे थे कि इंडिया का कितना ब्राइट फ्यूचर है और अभी इंडिया जो है पूरी दुनिया की नज़रें जो है इंडिया पे लगी हैं। और कभी मूडीज की बता रहे थे कि हमें तो पता नहीं मूडी कौन है, इनको पता होगा और, और कोई होगा ही। और ये केपीएमजी का आंकड़ा दे रहे थे और ये मतलब फ्यूचर इज वेरी ब्राइट। ये सुनते हैं कि India is going to be five trillion dollar GDP very soon, ये बहुत बड़ी इकोनॉमी हो जाएगी और पूरी दुनिया का जो बिजनेसमैन है वो पूरा उनका ध्यान इंडिया पे लग गया, क्योंकि इंडिया जो यंग इंडिया एंड सब यहाँ यंग लोग इतने ज़्यादा हैं कि बहुत ही प्रॉमिस लग रहा है कि India will beat almost everybody in this decade. तो दूसरा बात ये मैं सुन रहा था इनकी कि कैसे हाँ, जो कंपनियां कंज्यूमर को वैल्यू देती हैं और आज की डेट में कंज्यूमर को खुद भी नहीं पता होता कि मेरे को क्या चाहिए, तो अभी ये नया पैराडाइम आ गया कि अब कंज्यूमर को जाके बताना पड़ता है भाई ये चीज़ तेरे को फ़ायदा है। मैं आपको बताता हूँ, जैसे प्रोटीन पाउडर लॉन्च हुआ था इंडिया में, तो रजनीश चोपड़ा जी चंडीगढ़ आए तो को बोलते कि Ajit we are launching protein powder. तो हमने तो कभी प्रोटीन पाउडर देखा नहीं था। तो मैंने सोचा मेरे दिमाग में जो प्रोटीन पाउडर का इमेज आया ना, ऐसे लगा जैसे प्लास्टिक की थैली में कोई अट्टा सा है, कोई सोयाबीन का। मैंने कहा क्या है यार प्रोटीन पाउडर, क्या करना है प्रोटीन पाउडर, वो होता गया। मैं क्या कहा ये एलओसी ये वो हम देखते थे बॉटलें हैं और ये क्या, मैं क्या ये जैसे लून की थैली होती है ऐसे। मैं क्या यार प्रोटीन, मेरे को तो झटका लगा, अरे यार क्या कर रहे हो, प्रोटीन पाउडर पता ही नहीं था। और बाद में जब प्रोटीन पाउडर आया और अभी तक देखो टॉप सेलिंग प्रोडक्ट, केला ही 200-300 करोड़ की टर्नओवर कर देता है। तो कस्टमर को पता ही नहीं है कि कौन सा प्रोडक्ट उनको चाहिए। तो ये एक नया तरह का सिस्टम है हमारा, जो इंटरैक्टिव डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, जिसे ये मैं उनके वर्ड्स भूल गया जो उन्होंने बोले थे इंग्लिश के, कि कैसे ये, ये, ये एक नया पैराडाइम आ गया। तो हम उसमें हैं।
एमवे we people all जो भी सुन रहे हो, सैकड़े हजारों लोग सुन रहे हैं, ये सारा ये बिजनेस जो है, ये इस बिजनेस में वो कुछ है जो टाटा के पास नहीं है, जो अंबानी अदानी बिरले के पास नहीं है। वो सब भी इसी काम में आ रहे हैं कि कंज्यूमर को कंज्यूमेबल, डेली कंज्यूमेबल जो है वो कैसे उनको पहुंचाए जाए, और हम ऑलरेडी उस बात में हैं। और हमारे पास जो Mentorship प्रोग्राम है, हमारे पास जो आर एन डी है एमवे की, और जो, जो एमवे की ब्रांड इक्विटी है, कोई दुनिया में मुकाबला ही नहीं है। तो ऐसे बिजनेस हमारे हाथ में लग गया। अब तो एक ही बात है, एक बार झांसी की रानी की तरह कमर कस्सा करो और निकल पड़ो। जब तक आप डायमंड नहीं बन जाते, निकल पड़ो घर से। एक बार भूल जाओगे मैं कौन हूं, कहां हूं। डेली कितने लोगों को टच कर सकते हो आप? ऑनलाइन करो, डिजिटली करो, जूम पे करो, इंस्टाग्राम पे करो, जैसे मर्जी करो, सोशल करो, फिजिकल करो, जो मर्जी करो, मगर एक बार रिप थ्रू द क्राउड्स। और एक बार इतना ज्यादा, मैं आपको एक क्वेश्चन होगा आपके मन में कि मेरा टॉपिक है कि मैं बोल रहा हूं उस पर Mentorship एंड काउंसलिंग, और मेरा कोई काउंसलर खुद ही नहीं था। देखो कंट्राडिक्शन कितनी होगी कि मेरी अपलाइन तो अमेरिका में थी, तो उनको तो पता भी नहीं, वो तो मेरे को तब मिले जब कभी मैं एमरल्ड के आसपास था। तो फिर मैं कैसे कर लिया? मैंने दूसरा काम कर लिया। मैंने वो जो Mentorship है, अगर आप कर सकते हो ना वो, तो Mentorship खुद आपके घर के बैठ जाएगा, मेंटर आ गया अपने घर में। अगर आपने वो टीपू सुल्तान की तरह निकल पड़े ना एक बार घोड़े में अड्डी मार के, इतना काम कर दोगे कि वो उसको कंपनसेट कर लोगे। अब मैंने वो उसको कंपनसेट किया है Mentorship वाली ने। और अगर आप कर सकते हो तो कर लो, नहीं तो make it easy. Hard work से स्मार्ट वर्क करना इज बेटर। तो जो नाइन कोर स्टेप्स हैं, जो फोर बेसिक स्टेप्स हैं, जो कार्डिनल रूल्स हैं, उनको फॉलो करते जाओ। नए लोगों को मैं बोल रहा हूं, पुराने लोगों को एग्जेम्पशन नहीं है उनसे, वो भी कर लो कार्डिनल रूल फॉलो। तो वो, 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 वो जब करेंगे तो बिजनेस बनेगा। Four basic is the crank of the business. Business का जो क्रैंक घूमती है ना इंजन की, वो है फोर बेसिक्स। फोर बेसिक की जो मास्टरी करेगा, मैं कहता हूं जितने बड़ी बड़ी पिन्ने वाले लोग हैं ना, उनकी, उनके पास लिस्ट नहीं है, खत्म गाड़ी, उनका कोयला खत्म हो गया इंजन का। उनका जो स्टीम इंजन चलना था ना जिससे, वो कोयला उनका खत्म है। अब वो, अब वो मैनेजमेंट में आ गए ज्यादा, वो सीखने सिखाने वाले में ज्यादा विश्वास करने लग गए और अपनी आग बुझी पड़ी है इंजन की। स्टीम बॉयलर का जो एक सौ कितना दो सौ बारह डिग्री फ़ारेनहाइट की जगह वो, वो पता नहीं एक सौ बारह रह गए। तो वो, वो, वो उसको गरमाओ दोबारा से फिर, ठीक है? और उस क्रैंक को जितना ज्यादा हम घुमाएंगे बिजनेस क्रिएट होगा, और लॉ ऑफ एवरेज से बिजनेस बहुत से लोग आपके पास स्टिक करेंगे। ये शुरू शुरू में हमें बताया गया था कि people will join your business and people will leave your business, ये आप रोक नहीं सकते कभी भी। ये जो उसमें जो स्लिपेज होती है इस बिजनेस में वो आप रोक नहीं सकते। हाँ, उसको मिनिमाइज कर सकते हो स्लिपेज को सिस्टम से, मगर वो कभी खत्म नहीं हो सकती, कभी जीरो नहीं होती स्लिपेज। स्लिपेज समझ ना, जो लोग छोड़ के चले जाते हैं, तो नए लोग आएंगे, पुराने लोग जाएंगे, मगर नीचे की कोर है ना जो अंदर की, वो कोर बड़ी होती चली जाएगी। जो छोटी सी कोर थी आपके, लोग आ रहे आ रहे आ रहे, जा रहे जा रहे जा रहे, मगर आपका जो वो ना छोटा अंदर वाला गोला वो बड़ा होता जाएगा, होता जाएगा, होता जाएगा, होता जाएगा, होता जाएगा। और जब दिमाग में हर दम एमवे घूमता है ना, तो दुनिया की हर चीज ऐसे लगती है जैसे एमवे को कॉपी कर रही है, हर चीज। मैं अपने लॉन में बैठा था पुराने घर में, तो वहां चेयर पे बैठ मैं देख रहा है तो मक्खियों का एक जो होता है हनी बीज, उनका झुंड आया और वहां एक ट्विग के ऊपर, टाहनी के ऊपर बैठने की कोशिश कर रहा था। तो मैं देखा कि मक्खियां जो हनी बीज हैं वो आ रही हैं और जा रही हैं, कोई आके बैठती है, कोई उड़ के जा रही है, कोई आ रही है, कोई जा रही है, कोई आ रही है पर कोई जा रही है। मगर वो जो उसका मॉड्यूल था ना, वो हनी बी का छत्ता, वो बड़ा होता चला जा रहा था, बड़ा होता चला था, बड़ा होता चला था। मक्खियां आ रही हैं, मक्खियां जा रही हैं, मक्खियां आ रही हैं, मक्खियां जा रही हैं। मगर मैं क्या यार, मैं RANDHIR को बुलाया, मैं क्या this is just like our business. मैं क्या ये मक्खियों को भी पता है ऐसे भी कोई आएगा कोई जाएगा, मगर छत्ता बड़ा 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 होता चला जा रहा है। सिमिलरली कोई लोग डर जाते हैं, मैंने इतने स्पॉन्सर किए मांगड़ साहब होते चले गए, फिर क्या हो गया यार। आप भगवान को यकीन दिला दो कि मैं नहीं छोड़ने वाला जब तक डायमंड नहीं बन जाऊं, फिर भगवान देख लेना।